मेरे को बहुत सारे मेसेज़ेज आये अपने इंस्टाग्राम पेज पर और बहुत सारे कॉमन्ट्स आये अपने यूटूब वीडियो पर कि भाई प्लीज बताओ कि हम कैसे अपने एंड्रोइड फोन में WWE 2K19 को इंस्टॉल करके खेलें तो मैं उसी टॉपिक पर एक वीडियो लेकर आ चुका हूँ और मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा कि हाउ टू डाउनलोड और प्ले डव्लीड टू के 19 ऑन यूर एंड्रोइड फोन जैसे कि हम सबको बता है कि अभी तक इस वीडियो में आपको मैं सब कुछ बताऊँगा कैसे इस मौड को अपने एंडुड फोन में इंस्टॉल करके खेलें तो हम अपनी फोन की तरफ आ गए हैं तो सबसे पहले आपको एक ब्राउजर खोलना है जिसमें एड ब्लॉक अनीबल ना हो यहाँ पर आके एक लिंक पेस्ट करना है मैं यह लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा उस लिंक पर क्लिक करके आप डिरेक्ट इस वे पहुंचे के बाद I am not a robot capture पे क्लिक करके क्लिक है to continue करके 10 secrets में आपका link ready हो जाएगा और नीचे इसको deny कर देना और नीचे जाके आपका gut link आजाएगा gut link पे क्लिक करते ही आप मेरी website पर पहुंच जाएगे website पर scroll down करते हैं आपको कुछ screenshot मिलेंगे game के तो सबसे पहले आप डाउलोड लिंक है PPSSPP का APK तो आपको इसको क्लिक करके इसकी PPSSPP की APK डाउलोड करनी है क्लिक करते है आप इस page पर आजाएगे कभी-कभी कुछ दूसरा tab खुल जाता है इसमें कभी-कभी दूसरी website पर चले जाता है तो आप अपने हिसाफ से देख लेना आपको एक कैसे करना है इसको भी वैसी सेम तरीके से डाउलोड करना है 10 सेकंड वेट करके get link जैसे get link पर क्लिक करेंगे तो आप Google Drive के इस पर पहुंच जाएंगे तो यहां से आप PPSSPP की APK डाउलोड कर सकते हैं I am not a robot click here to continue click here to continue क्या पता आप दूसरी website पर चल गया है तो अब आपस आ जाना कभी कभी होता है 10 सेकंड वेट करके get link पर क्लिक करेंगे और यहां पर भी आप यह वाला बटन दवा के इस data 1 www2k19 data 1 डाउलोड कर सकते हैं download anyway पर क्लिक करके देख सकते हैं डाउलोड हो रही है पॉस कर देता हूं कि पहले से downloaded है फिर से आप मेरी website पर जाएंगे and then आपको www2k19 data 2 करना है इस पर भी link पर click करेंगे तो same website खुल जाएगी same procedure है सब कुछ सेम है बस आपको इस पर तीनो चीज़े डाउलोड करनी है same website खुलेगी I am not a robot capture कभी-कभी आपको capture solve करने को देता है है वो भी solve कर देना I am not a robot पर click करें click here to continue फिर 10 seconds wait करें get link और फिर आप फिर से पहुझेंगे Google Drive पर यहां से भी download कीज़े यह जो data 2 है वो होगा 1GB का to download anyway करके आप data 2 भी download कर सकते हैं तीनों चीज़े मैंने download कर रखिये तो मैं तीनों को पॉस्ट कर देता हूं इन तीनों करती है आपको इस three dots पर click करता है three dots पर click करने के बाद windows पर click करता है और यह वाला format चुनना क्योंकि यह easy होता है जो तीन फाइल आपने download करें उस फाइल पर जाईए सबसे पहले PPSSPP की gold की APK अपने phone में install कर दीजे यहां पर click करके इसको install करें जो कि बहुत असान है जब द पर जाके इसको select करके more पर जाके यहां पर extract two पर click करना है ठीक है extract two पर click करके आपके पास ऐसा कुछ आ जाएगा current path चूज़ करके okay दबा दीजे तो यह decompose जाने की extract हो जाएगी जहां पर आपने यह download करी है मैं वीडियो को post कर देता हूं क्योंकि यह 1.38 GB की है कुछ total आपको 2 GB खाली होना चाहिए अगर आपको 2K19 खेली है उसके बाद WWE 2K19 save data को भी more में जाके extract करना है more पर जाके extract current path ओके ठीक है इतना असान है extract करना है पहले AP के install कर दिए फिर extract करना है अब यहां पे जो अपने extract कर रहा है PSP इसको select कीजिए cut कीजिए यहां से और फिर cut करके यहां पर paste करना है पहले AP के install करनी है PPSSPP की वहां से फिर दोनों को extract करना और PSP वाले folder को device memory में paste कर देना cut करके यह सब करने के बाद PPSSPP की जो आपने AP के install करी थी उसको open करना है फिर downloads में जाके direct game चालू करनी है आज जो game में WWE RAW direct game चालू कर दे है आपकी game चालू हो जाएगी मैंने gameplay को fast forward करा है ताकि कोई gameplay में time जाया ना हो और आपको proof में मिल जाए कि यह real WWE 2019 है तो काई जही तक की video अगर प्लीज अच्छी लेगी तो प्लीज वीडियो को like कीजिए दोस्तों के साथ share कीजिए और comment कीजिए अगर कोई भी problem है ना कोई भी problem है तो भी comment कीज प्लीज अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को यह बटन दबा के subscribe कीजिए और साथ में बेल आइकन दबा देना थाकि आपको मेरी सारी वीडियो की notification मिलते रहे थैंक्स फूर वाचिंग माप वीडियो